लेट फिजिकल एट्रेक्शन या लेट सेक्षवल एट्रेक्शन आना यह क्या होता है इसके बारे में मैं आज बात करूंगा मेरा नाम है डॉक्टर दीपक रहे तर में मनोविकार सेक्ष रोग सम्मोहन तथा व्यसेनम मुक्ति दन्यों महाराष्ट में अकोला में पिछले 40 स इससी प्रिक्टिस करा हैं। हैं एसे लोग रहते हैं जिनको कोई फिजिकल एमोशनल सेक्षवल कोई भी एट्रेक्शन न रहता है और मतलब वह ऐसे एट्रेक होते होते नहीं कोई opposite sex के तरफ एट्रेक्ट नहीं होंगे वो लोग वो लोगों के खास्यत होती है कि वह पहले नहीं होता है है कि वह कुछ आप्रोच भी नहीं करेंगा उसके पास में कुछ याएगा नहीं कुछ नहीं आएगा कुछ नहीं आएगा जब तक उसको वह क्लिक नहीं होता है एक साथ मतलब शादी सिर्फ हुई है और अभी कनेक्शन इस्टेबलिश नहीं हुआ है बात्चित भी नहीं हुए तो पहले नाइट में फेल हो गए तो फिर नेचरली अभी टेंशन गिल्ट डिप्रेशन एंग्जाइटी दोनों की और प्राब्लम आ सकता है अब आप बुलेगे कि नहीं आशकल तो ऐसा होता नहीं आशकल तो लड़के लड़कियां बात्चीत करते हैं पहले शादी के पहले बात्चीत होती है लो मैरेज होता है एरेज मैरेज है और उन्होंने बात भी नहीं किया है उसके पहले देखा का बड़ों ने हाँ बोला इसने भी हाँ बोल दिया और बात में फिर एकडम शादी और शादी के बाद में सुहाग रात तो यह जानना जरूरी है कि कोई वेक्टिब डेमिसेक्शुल है क्या और वो खुदने होगा कि नहीं आपने कुछ शेक्स ही नहीं है तो डेमिसेक्शुल का इलाज ऐसा कुछ नहीं है इतना है कि वे नो इच अधर नो दी अधर पार्टनर पहले इंटिमेंट हो जाओं इमोशनली अटेश हो जाओं और बात में फिर शेक्स करो आपके विशा लाखाज लोगों थैंक यह वेरी मुच्छ